जय हिंद दोस्तों, आज हम पार्ट थ्री लेकर आए हैं। अगर part one part two video नहीं देखे हैं जिसमें हम टाइप वाइज डिस्कस किए हैं, टाइप वन टाइप टू, ये टाइप थ्री वाले क्वेश्चन है, तो हम ये कैसे लगाएंगे। तो टाइप थ्री बेसिकली हमारा इस पर जो डिपेंड करता है वो इस फार्मूले पर डिपेंड करेगा, M one D one M two D two W one W two. ये सर क्या है, ध्यान से सुनिए। हम यहाँ एक बात करेंगे, आप लोग तो समझ में होंगे कि व्यक्ति क्या है, डे क्या है, काम को भी समझते होंगे कि काम क्या है। सर जी काम है क्या, जैसे मैं लिख रहा हूँ, काम मतलब कि आपके शरीर से कुछ एक्टिविटी, जैसे आप लोगों ने क्वेश्चन कभी-कभी छोटे क्लास में पूछ लेते हैं कि एक आदमी एक दिन में एक रोटी खा रहा है तो दो आदमी दो दिन में कितना रोटी खाएगा। जो खाएगा वो क्या है, काम है ना। बाकी एक आदमी एक दिन में, दिन क्या है, टाइम है, डे है। एक आदमी क्या है सर जी, वो व्यक्ति है। कितना रोटी खाएगा बाबू, वो वर्क है। मतलब आपके शरीर से रिलेटेड ये पता चला कि आपका शरीर कुछ वर्क कर रहा है तो वही काम है। अब क्वेश्चन हमारा ये है, हम इसमें जितने भी क्वेश्चन कराएंगे ये इसी बेस पर होंगे। कभी-कभी क्वेश्चन ये दे देता है, कभी-कभी यहाँ आपको टाइम दे देता है, सर जी इतने घंटे में कर रहा है, तो घंटा कहाँ लिखेंगे, कुछ भी हो हमेशा ऊपर लिखेंगे, गुणा कर देंगे। और हमेशा नीचे ध्यान रखिए कि नीचे हमेशा वर्क होना चाहिए बस। अब इसी चीज़ को समझते हैं, जैसे मान लो कोई काम है, इसी काम को करना है मुझे, इसी काम को करने में दो आदमी लगा दिए। अब मैं आपके सामने एक कंडीशन रख दूं कि बाबू बारिश होने वाली है, इस काम को जल्दी से जल्दी कर दो, तो जल्दी से जल्दी क्या करोगे, दो ऑप्शन बचता है, या तो इसको बोलोगे बाबू इसको जल्दी जल्दी कर दो, तो इसके अंदर इतनी क्षमता है नहीं यार, तो ये क्या करेगा, दस बीस लोगों को और ले आएगा तो जल्दी काम हो जाएगा। इसलिए शादी ब्याह में क्या करते हैं, जैसे मान लो एक औरत है वो काम कर रही है बेचारी, तो नात बात को अगर बुला लेगी तो काम जल्दी हो जाएगा। मतलब व्यक्तियों की संख्या बढ़ा देने पर हमारा जो कार्य होता है वो बहुत कम समय में हो जाता है, बहुत कम समय में। तो अब हम इसी क्वेश्चन को समझेंगे। क्वेश्चन नंबर एक आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, कह रहा है एक रेल लाइन को तीन महीने में बिछाने के लिए पचहत्तर व्यक्ति नियोजित किए गए। ध्यान से सुनिए, तीन महीना, यहाँ पे हम महीना नहीं काउंट करेंगे, हम हमेशा डे काउंट करेंगे। तो डे हमेशा सर जी एक महीने में क्या तीसरे दिन होता है? नहीं, इकतीस भी होता है, अट्ठाईस भी होता है, लेकिन इस क्वेश्चन में हम हमेशा थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे। सर जी ट्वेंटी एट से और थर्टी वन से क्यों नहीं करेंगे? बाबू थोड़ा कैलकुलेशन थोड़ा टिपिकल हो जाता है, इसलिए हम हमेशा थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे और नियर अबाउट तो रहेगा ही ना। तो इसलिए अगर कोई मंथ में है तो उसको तीस से गुणा करके उसको हम दिन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ तीन महीना है तो तीन महीने में कितने दिन होंगे बाबू, नब्बे, तीन को थर्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको नब्बे दिन हो जाएगा। सीरियल वाइज से पढ़ेंगे तो उसको पहला पहला मानेंगे, जो दूसरा पढ़ेगा उसको दूसरा मानेंगे। तो ये पहले पढ़ गया इसलिए इसको हम डी वन मानेंगे। और एम वन क्या होगा, कह रहा पचहत्तर व्यक्ति, इसमें सेवेंटी फाइव व्यक्ति हो गए।
कह रहा है अट्ठारह दिनों में कार्य को पूरा किया जाना चाहिए, मतलब वो दूसरे पर आया दिन, तो उसको हम डी टू लिखेंगे, कितना आ गया सर जी अट्ठारह, कोई दिक्कत नहीं है। अब कह रहा है व्यक्तियों की संख्या कितना व्यक्ति चाहिए, तो बाबू व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी एम टू। बस जो पहले पढ़े उसको पहला पहला मानो, जो दूसरी बार पढ़े उसको दूसरा मानो। फार्मूला क्या है sir ji, M one D one equal to M two D two और अपान क्या है डब्लू वन और अपान डब्लू टू। लेकिन इसमें आपको कार्य दिया ही नहीं है तो कार्य लिखना मत, जो चीज़ नहीं दिया, जैसे फार्मूले में यहाँ टाइम भी होता है, तो क्या यहाँ टाइम दिया है, मिनट घंटा दिया है, नहीं, तो उसको हम नहीं लिखेंगे। क्या कहीं कार्य दिया है, नहीं है, तो कार्य नहीं लिखेंगे, तो फार्मूला ये हो जाएगा। अगर मान लीजिए दिन के हिसाब से यहाँ घंटा होता तो यहाँ टी वन टी टू लिखते, दिन हटा देते। अब देखो एम वन क्या है, एम वन है सेवेंटी फाइव और डी वन क्या है सर जी नाइन्टी, और एम टू हमको निकालना है और डी टू क्या है अट्ठारह। ध्यान से क्वेश्चन समझेंगे, ये क्वेश्चन पूछा क्या है कि वंचित समय में कार्य को पूरा करने के लिए कितने और व्यक्तियों की लाया जाए। देखो मैं इस कार्य को अभी पचहत्तर लोगों को भी शामिल कर रहा हूं कि पचहत्तर लोग भी मिल रहे हैं तो कितने आदमी होंगे। तो बाबू काटो अट्ठारह पचे नब्बे, तो एम टू का मान कितना आ जाएगा, पाँच पच्चीस के पाँच हासिल लगा दो, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस दो सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर। लेकिन ये हमारा आंसर नहीं है। क्यों नहीं है? क्वेश्चन ये पूछा है कि कितने व्यक्तियों को और लाया जाए। बाबू पचहत्तर को मैं मिला रहा हूँ तब इतना आया है। अब मैं आपसे कह दूँ कि इसमें तो पचहत्तर मिले हैं, लेकिन आपसे पूछा कितने व्यक्तियों को लाया गया, तो पचहत्तर को हटा दो। अब हमारे व्यक्ति कितने आए हैं सर जी, तीन सौ लोग आए हैं, तो ये हमारा आंसर होगा, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो स्क्रीन पर देखिए क्या कह रहा है। एक ठेकेदार का लक्ष्य चालीस दिन में काम पूरा करने का है। चलो भैया कोई लक्ष्य है, कोई जैसे ठेका आप सभी लोग लेते हैं कि ठेका लेंगे तो जल्द से काम हो जाएगा, लेकिन उस पर एक कंडीशन दे दिया जाता है कि हमको एक महीने में काम, काम कंप्लीट चाहिए। तो आजकल जितने भी घर वर बन रहे हैं या जितने भी कुछ होते हैं ना, ठेकेदार पर ही होता है। आप लोगों को सुना होगा ठेकेदारी क्या होता है। कह रहा है एक ठेकेदार का लक्ष्य इसको चालीस दिनों में काम कंप्लीट करना है और बीस व्यक्तियों को काम पर लगाया। ठीक है, इसमें बीस व्यक्तियों को लगाया, मतलब ये एम वन का मान हो गया सर जी बीस। ये हम ये डी वन नहीं लिखेंगे, क्यों नहीं लिखेंगे? क्योंकि ये हमारा लक्ष्य है, ये हमारा लक्ष्य है कि इतने दिन में हमको करना है। फिर क्वेश्चन देखिए, जिन्होंने दस दिन में, दस दिन ये डी वन आया दस दिन में, डब्लू आया डब्लू वन कि एक बटा चार काम किया। ठीक है, देखो इसमें आपको डब्लू दिया है, कह रहा ना काम पूरा हुआ, तो ये काम है ना। लेकिन आपसे मैं पूछूं कि एक बटा चार में आप क्या समझते हैं, इसका मतलब ये होता है बाबू कि जो नीचे संख्या रहती है मतलब उसको उतना भाग कर दो, और इसका मतलब जो ऊपर रहता है मतलब इतना कार्य हुआ है। तो मैं आपसे पूछ लूं कि एक बटे चार मतलब कि चार खाना में से एक खाना हो गया, तो आपको फ्रैक्शन में मैं पूछ लूं कि कितना खाना बचा, कितना शेष बचा, तो एक दो तीन, तीन कोई दिक्कत नहीं है। सर जी तीन बच गया चार में से, तो ऐसे लिखेंगे। अब मैं आपसे पूछ लूँ कि डब्लू टू क्या होगा, बाबू डब्लू टू तीन बटे चार ही होगा, क्योंकि चार एक खाना था। मान लो इसको, इस कार्य को ठेकेदार ने चार भागों में डिवाइड कर दिया और उसने कहा कि बीस व्यक्ति ले लिए और दस दिन में एक बटे चार काम कंप्लीट हो गया। मतलब क्या हुआ कि इस चार घर में से एक घर हमने बना चुका, तो डब्लू टू कितना होगा, कितना शेष बचा बाबू, ये हो गया। अच्छा, अब इंसान का मान दिया है, देखिए इंसान मतलब आदमी, कह रहा है छोड़कर चले गए, मतलब कुछ आदमी थे और वो काम छोड़कर चले गए। अब अब कह रहा है उसे अपने लक्ष्य के अनुसार शेष काम को, शेष काम को पूरा करने के लिए व्यक्तियों को लाना पड़ेगा। मतलब वो कितने व्यक्तियों को लाएगा, मतलब पूछा है एम टू। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा, सर जी इसमें एम टू दिया है, डब्ल्यू टी दिया है, लेकिन बाबू सर जी इसमें तो डी टू दिया ही नहीं है, ना एम टू दिया है ना डी टू दिया है, तो डी टू कैसे निकालेंगे? बाबू ध्यान से सुनने, आपको क्वेश्चन वहीं दे दिया है। इस टारगेट जो ठेकेदार ने लिया है, इस चालीस दिन का टारगेट है, जिनमें से दस दिन ऑलरेडी काम हो चुका, तो बचा कितना दिन? सर जी तीस दिन बचा। कोई दिक्कत है क्या? नहीं है, तो यहाँ लिख देंगे तीस दिन। अब क्या डब्ल्यू टू एम टू का मान नहीं निकाल पाएंगे? तो जी निकाल लेंगे, अब बहुत बहुत आसान है, ध्यान से देखें। फार्मूला क्या है, M one D one equal to M two D two upon W two और अपान डब्ल्यू वन। सर जी एम वन का मान है ट्वेंटी, डी वन का मान है टेन और इसका मान है वन बाई फोर, तो फोर ऊपर चला गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। एम टू का मान दिया है सर जी, वही तो निकालना है, एम टू का मान, डी टू का मान दिया है थर्टी और डब्ल्यू टू का मान दिया थ्री बाई फोर, तो थ्री नीचे वो फोर ऊपर चला गया, ठीक है। अब काटेंगे, दो कुछ कटता है, देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये फोर से फोर कट गया, ठीक, और यहाँ थ्री से थ्री कट गया, अर्थात हमारा जो एम टू आया वो कितना आ गया बीस, ये हमारा आंसर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कुछ आदमी किसी काम को साठ दिन में पूरा कर लेते हैं। भाई कोई काम है, मान लीजिए कोई काम है और इसको साठ दिन में पूरा कर लेते हैं, तो हमने ले लिया डी वन इक्वल टू कितना है सर जी सिक्सटी है, ठीक है। कुछ आदमी, हमें नहीं पता कितने आदमी हैं, तो हमने मान लिया एक्स आदमी है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, जैसे मान लीजिए कोई मैं इस काम को कर रहा हूँ, इसमें फाइव लोग हैं, ठीक, तो ये दस दिन में मैं कंप्लीट कर लिया। मैंने कहा फाइव लोग और आ गए, बाबू फाइव लोग और आ गए इसी में, तो एम टू कितना हो जाए, टोटल लोग कितने हो गए सर जी दस हो गए। अब यही क्वेश्चन इसमें कह रहा है, हमने मान लिया कि एक्स आदमी है, कुछ आदमी मतलब एक्स आदमी है, फिर कह रहा है आठ लोगों को और मिला लिया गया, भैया आठ लोग और मिल गए, तो कह रहा है कि दस दिन काम पहले पूरा हो सकता है। ये डी टू का मान नहीं दिया, ये कह रहा है ना, जैसे मान लो ये काम साठ दिन में कंप्लीट हो, हो सकता है, है ना। अब मैं कह दूं कि अगर आठ लोग और आ गए तो ये दस दिन पहले काम हो सकता है, दस दिन मतलब छूट गया। बाबू जैसे मैं आपसे कहूँ कि जैसे ये कोई काम है, ठीक, ये अकेले एक लड़की इस काम को मतलब।
इस काम को है। अब ये अगर हम दो और अगर लोग होते तो ये काम हमारा तीन दिन में फाइनल हो जाता, कोई दिक्कत नहीं है। वही चीज़ है कि ये अगर अकेला आदमी था तो साठ दिन में, अब कह रहा अगर आठ लोगों को और मिला लेते तो दस दिन पहले काम हो सकता है, मतलब दस घटा देंगे तो टाइम कितना हो जाएगा सर जी पचास। तो हमारा एम टू की वैल्यू कितना हो गई, टोटल लोग कितने हो गए एक्स प्लस एट, और डी टू का मान कितना हो गया पचास हो गया। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा सर जी यहाँ पे वर्क दिया ही नहीं है, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू नहीं दिया तो नहीं लिखेंगे। अब फार्मूला क्या हो जाएगा sir ji, M one D one equal to M two D two, M one का मान एक्स इंटू सिक्सटी और एम टू का मान एक्स प्लस कितना है एट और इंटू फिफ्टी, जीरो से जीरो काट देंगे, यहाँ हो जाएगा six x equal to five x, आठ पंचे चालीस। इसको इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो एक्स सिक्स एक्स में से फाइव एक्स गया तो एक्स होता है, तो यहाँ कितना हो जाएगा एक्स का मान हमारे कितना हो गया चालीस हो गया। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा था कि कितने लोग हैं, तो भैया चालीस लोग हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope कि ये पूरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आया होगा।